तो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Bharti_Tech_Channel पर। मैं हूं आपका अपना दोस्त अजय कुमार भारती। अगर आपके मोबाइल पर लगातार एक के बाद एक मैसेजेस आते रहते हैं कंपनी की तरफ से, तो आपको कितना बुरा लगता होगा। ठीक वैसे ही अगर आप अपने किसी फ्रेंड या फिर किसी अन्य व्यक्ति को मैसेज के थ्रू परेशान करना चाहें तो कैसे करेंगे। वैसे अगर देखा जाए नॉर्मली कंटिन्यू एक के बाद एक मैसेज भेजना बहुत ही मुश्किल है। अगर देखा जाए एक मैसेज send करना हो, दो करना हो, पाँच करना हो, छः करना हो, तो उसको आसानी से send किया जा सकता है। बट जब बात आती है एक से ज़्यादा मैसेजेस send करने की, तो वो आसानी से नहीं हो पाता है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसकी सहायता से आप अपने फ्रेंड को परेशान कर सकते हैं मैसेजेस के थ्रू। और सबसे बड़ी बात कि जब भी आप मैसेज करेंगे तो उस पर आपका नंबर शो नहीं करेगा, यानी कि वहाँ पर जो भी मैसेज जाएगा वो किसी का ओटीपी बन के जाएगा। जैसे कि फ्लिपकार्ट का ओटीपी के तौर पे चला जाएगा, या फिर अमेज़ॉन का, या फिर कोई भी ऐसा जो भी ओटीपी है, या जो भी शॉपिंग टाइप की जो भी मार्ट हैं, या अमेज़ॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, ट्विटर हो गया, गूगल हो गया, इस टाइप का कोई भी ओटीपी send हो जाएगा, लेकिन आपका नंबर शो नहीं करेगा। आप उसमें चाहें तो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ एस एम एस तक send कर सकते हैं कंटिन्यू एक के बाद एक। और सोच लें अगर आपका फ्रेंड कोई पबजी गेम खेल रहा है, या फिर कोई अदर चीज़ कर रहा है, या फिर वीडियो देख रहा है, मूवीज़ देख रहा है, तो सोचिए आप उसको कितना ज़्यादा परेशान कर सकते हैं और एक के बाद एक मैसेज आएगा तो क्या दिक्कत हो सकती है। तो कैसे उसे डाउनलोड करना है उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और चलिए अब मैं बताता हूँ कि एप्लीकेशन को आप यूज़ कैसे करेंगे और यूज़ करने से क्या-क्या फ़ायदा होता है और कैसे उसमें सेटिंग्स आपको करनी है। तो फ्रेंड्स, बात करें अगर एप्लीकेशन की, तो एप्लीकेशन का नाम है bomb it app, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन को सिंपली मैं ओपन करता हूँ। ओपन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। अब उसके लिए आपके फ़ोन में डेटा ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो डेटा ऑन कर लेता हूँ और फिर से इसे ओपन करता हूँ। डेटा ऑन होना ही चाहिए तभी हो पाएगा ये। तो ओपन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देता है। अब इस एप्लीकेशन में आपको करना क्या है, चूँकि यहाँ पर ग्रीन कलर में लिख के आ रहा है use it for fun not for revenge, मतलब इसे आप सिर्फ और सिर्फ एक मजाक के तौर पर इस्तेमाल कीजिए, किसी को परेशान या फिर ऐसी कोई स्थिति है तो उसके लिए आप इसको इस्तेमाल मत कीजिए। सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी सारी सेटिंग्स दी गई हैं जिसको आपको करने की कोई ज़रूरत है नहीं। अब जिस भी नंबर पर आप मैसेजेस send करना चाहते हैं, ठीक है, मैं सिंपली अपने ही नंबर को डालकर चेक करके दिखाऊंगा कि कैसे आप लगातार एक के बाद एक मैसेजेस send कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपना नंबर एंटर कर देता हूँ।
यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है। अब मैं चाह रहा हूँ कितना मैसेज send करना है। मैं यहाँ पर सिंपली 10 मैसेजेस टाइप कर रहा हूँ। अब यहाँ पर डिले टाइमिंग क्या रखना चाहते हैं, मैं यहाँ पर 1.5 सेकेंड रखना चाह रहा हूँ और अप्लाई कर देता हूँ। अब उसके बाद क्या करना होता है आपको, जैसे ही आप bomb it app पर क्लिक करते हो ये सारा प्रोसेस ऑन हो जाता है। तो चलिए दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर वेरीफाई करेगा नंबर, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको। और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक के बाद एक मैसेजेस ये सेंड होना स्टार्ट हो चुका है। और अभी आप देख पाएंगे कि यहाँ पर ये मैसेजेस आना भी स्टार्ट हो जाएगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है, देख सकते हैं यहाँ पर मैसेजेस आना स्टार्ट हो गया है और 10 मैसेज जो है वो खटाखट सेंड कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेड लाइफ और कई प्रकार के जो ओ टी पीज़ हैं उस टाइप से मैसेज यहाँ पर आना स्टार्ट हो जाता है। तो इसको आप करके देख सकते हैं और आप अपने फ्रेंड्स को भी आसानी से परेशान कर सकते हैं और उसको पता भी नहीं चलेगा कि किसने मैसेज send किया है। तो गाइस कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको एप्लीकेशन को यूज़ करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, डाउनलोड करने में भी कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप नीचे दिए गए टेलीग्राम वाले लिंक पर, जो कि मेरा ही खुद का चैनल है, तो Bharti_Tech_Channel के नाम से, उस पर आप अपने इश्यूज़ को बता सकते हैं और वहाँ पर आपकी सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर दिया जाएगा। और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप इसे यूज़ कर सकते हैं, इसका मिसयूज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा, वो मैं भी कह रहा हूँ। और अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट और ज़बरदस्त तरीके की वीडियो आपको लगातार मिलती रहें। और बेल आइकन को भी प्रेस करके ज़रूर रख लीजिएगा। Thanks for watching.